नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा 14 जनवरी को मणिपुर के इम्फाल पूर्वी जिले से ही शुरू होगी। राज्य सरकार ने बुधवार शाम इसकी मंजूरी दे दी। हालांकि जिला मजिस्ट्रेट के आदेश में कहा गया कि राज्य में कानून एवं व्यवस्था को देखते हुए इस यात्रा में सीमित संख्या में ही लोग शामिल हों। इसके साथ ही यात्रा में शामिल होने वालों की संख्या और उनके नाम मजिस्ट्रेट ऑफिस को पहले से देना होंगे। आदेश में आगे बताया कि इम्फाल पूर्वी जिले के एसपी ने एक रिपोर्ट सौंपी है, जिसमें कहा गया कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा के उद्घाटन समारोह के दौरान भारी भीड़ होने की उम्मीद है। राज्य में मौजूदा कानून एवं व्यवस्था की स्थिति को देखते हुए भारी भीड़ से समस्या पैदा हो सकती है। इसके अलावा इम्फाल पूर्वी जिले में धारा 144 भी लागू है। आठ दिन पहले कांग्रेस ने इम्फाल के हप्ता कांगजीबुंग मैदान से यात्रा को हरी झंडी दिखाने की अनुमति मांगी थी, लेकिन पहले सुरक्षा का हवाला देते हुए प्रशासन ने यात्रा की अनुमति नहीं दी थी। इधर दिल्ली में सुबह कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी जयराम रमेश और केसी वेणुगोपाल ने इस यात्रा का रोड मैप और पैम्पलेट जारी किया। राज्य के कांग्रेस चीफ केशम मेघचंद्रा ने सीएम एन बीरेन से मुलाकात की और उनसे इस यात्रा को इम्फाल के पैलेस ग्राउंड से शुरू करने की अनुमति देने की गुजारिश की। उन्होंने मीडिया को बताया कि मैंने मुख्यमंत्री से कहा है कि हम इस यात्रा के दौरान कांग्रेस का झंडा नहीं फहराएंगे, न ही ये यात्रा राजनीतिक होगी। अब हम इस यात्रा को थौबल जिले में प्राइवेट प्रॉपर्टी से शुरू करने पर विचार कर रहे हैं। इससे पहले सीएम बीरेन सिंह ने मंगलवार को कहा था कि कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को अनुमति देने पर सक्रियता से विचार चल रहा है। सुरक्षा एजेंसियों से रिपोर्ट मिलने के बाद इस पर फैसला लिया जाएगा। तब वेणुगोपाल ने कहा था कि ये राजनीतिक यात्रा नहीं है, इसलिए सरकार को इसका राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए। यात्रा का मकसद अशांत मणिपुर के लोगों के घावों को भरना और नफरत खत्म करके प्रेम का संदेश फैलाना है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी 14 जनवरी से भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू करेंगे। ये यात्रा मणिपुर से शुरू होकर 20 मार्च को मुंबई में खत्म होगी। लोकसभा चुनाव से करीब चार महीने पहले होने वाली ये यात्रा 14 राज्य और पिचासी जिलों को कवर करेगी। इस दौरान राहुल पैदल और बस से 6,200 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी तय करेंगे। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।